नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के ऐसे कई किस्से और घटनाएं हैं जो आज भी हमें हैरान कर देती हैं। विश्व युद्ध द्वितीय की ऐसी ही घटना का जिक्र किसी इतिहास की किताब में नहीं मिलता, जो कि आज हम करने जा रहे हैं। स्वागत है आपका हमारे चैनल सबका साथी में। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, क्या आपने भारत के एक न्यायाधीश की कहानी कभी सुनी है जिसने जापान के कानूनी इतिहास में भारत का नाम हमेशा के लिए अमर कर दिया? आप में से ज़्यादातर लोग इसके जवाब में ना ही बोलेंगे। तो सुनिए, आज हम आपको ले चलते हैं 12 November सन 1948 में और सुनाते हैं कहानी Tokyo Trials की। दोस्तों, ये समय द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत का समय था। जापान युद्ध में बुरी तरह पराजित हुआ था। टोक्यो के बाहरी इलाके में एक विशाल उपवन गृह में टोक्यो के इतिहास का सबसे बड़ा मुकदमा चलाया जा रहा था, जिसमें आरोपी थे जापान के तब के प्रधानमंत्री Tojo और उनके मंत्रिमंडल के मंत्रीगण। कुल मिलाकर 28 आरोपी जो Class-A के अपराधी थे, जिन पर विश्व शांति के खिलाफ अपराध का आरोप था और मुकदमा चलाया जा रहा था। दुनिया भर के अलग-अलग देशों से जूरी के 55 सदस्य थे, जिनमें सम्मिलित 11 न्यायाधीशों ने अपना फैसला सुनाया और सभी आरोपियों को दोषी करार करा। सबने एक स्वर में कहा, Guilty, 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 और सभी 28 आरोपी अपराधी सिद्ध हो गए। इस परिस्थिति में दोषी करार होने का अर्थ था सजाए मौत। तभी उनमें से एक न्यायाधीश गरजते हुए बोला, Not Guilty. वहां मौजूद हर शख्स सकते में आ गया। ये कौन है जो अकेला सारी दुनिया के कानून के धुरंधरों के फैसले को ललकार रहा है? उस एकल पुरुष का नाम था Radhabinod Pal, भारत का एक न्यायाधीश। अपने पक्ष में उन्होंने जो तर्क प्रस्तुत किए वो सबको लाजवाब कर गए। 1232 पन्नों में दर्ज तर्क में उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि जापान ने नहीं बल्कि विश्व विजेता ताकतों के गठबंधन, जिसमें अमेरिका सबसे ताकतवर है, उन्होंने भी युद्ध नीति के निष्पक्षता और अंकुश के निर्देशों का उल्लंघन किया है। इन बलशाली देशों के समूह ने न केवल जापान की आत्मसमर्पण के संकेतों को अनदेखा किया, अपितु अमेरिका ने परमाणु बम का प्रयोग कर जापान के नागरिकों का अंत कर दिया और न जाने कितने हजारों को विकारों से लेस जीवन जीने पर मजबूर कर दिया। Radhabinod Pal के इस तर्क की काट किसी के पास नहीं थी, इसलिए उन 28 Class-A के अपराधियों को क्लास बी के अपराधी घोषित करना पड़ा और वह सभी सजाए मौत से बच गए।
अजीम शायर मुनव्वर राना ने हिंदुस्तान के ऐसे ही शेरदिल बेटों के लिए शायद ये कलाम पढ़ा है कि शहीदों की ज़मीन है शहीदों की ज़मीन है जिसे हिंदुस्तान कहते हैं, ये बंजर होकर भी बुजदिल कभी पैदा कर नहीं सकती। सच में सोचिए, विश्व की समस्त ताकतों के फैसले के खिलाफ खड़े होने का जिगर सिर्फ एक भारतीय के पास ही हो सकता है। Radhabinod Pal ने न केवल उस फैसले को चुनौती दी, बल्कि अपने हौसले और सूझबूझ से न्याय को स्थापित किया। एक भैंस चराने वाला लड़का कैसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधीश बना, ये वाकई हैरत अंगेज जादुई कहानी लगती है जो अचंभे में डाल देती है। आइए सुनते हैं। Radhabinod Pal का जन्म 1886 में पूर्वी बंगाल के कुंभ में हुआ था। उनकी माता एक घर में काम करती थीं और उनकी गाय की देखभाल भी करती थीं। उस गाय को चराने के लिए राधा एक प्राथमिक विद्यालय के पास खेत में ले जाया करते थे। गाय घास खाती और राधा स्कूल की दीवार से लगकर सब सुनते कि स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है। एक दिन एक स्कूल इंस्पेक्टर स्कूल के दौरे पर आया। उसने विद्यार्थियों से कुछ सवाल पूछे, जिनका उत्तर राधा ने स्कूल के बाहर से झट से दे दिया। सब शांत हो गए। इंस्पेक्टर ने उनसे पूछा कि वो किस कक्षा में पढ़ते हैं। इस पर राधा बोले, मैं पढ़ता नहीं, गाय चराता हूँ। ये सुनकर सब स्तब्ध रह गए। इंस्पेक्टर ने प्राध्यापक को बुलाकर आदेश दिया कि इतने मेधावी बालक को स्कूल में दाखिला दिया जाए और साथ ही कुछ भत्ता भी दिया जाए। इस प्रकार उनकी शिक्षा आरंभ हुई। स्कूल में जिला स्तर पर सर्वाधिक अंक हासिल करने के उपरांत उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज में दाखिला लिया। एमएससी करने के उपरांत उन्होंने पुनः कोलकाता विश्वविद्यालय से कानून में डॉक्टरेट की उपाधि अर्जित करी। दो विपरीत विषयों का उदाहरण देते हुए उन्होंने एक बार कहा था, कानून और गणित इतने भी अलग नहीं है शायद। इस महानुभव का जापान अत्यधिक सम्मान करता है और भारत का यह बाशिंदा भारत में ही गुमनाम है। 1986 में जापान के सम्राट हिरोहितो ने उन्हें सर्वोच्च नागरिक सम्मान कोकोकुंसो से नवाजा। Radhabinod Pal के नाम पर टोक्यो और क्योटो के दो व्यस्त मार्गों का नाम भी रखा गया है। उनका तर्क और प्रसंग जापान के कानून के विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम में पढ़ाया जाता है। यहाँ तक कि टोक्यो के सर्वोच्च न्यायालय के सामने उनकी मूर्ति भी स्थापित की गई है। 2007 में प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने दिल्ली स्थित उनके परिवार से मिलने की इच्छा जाहिर की और उनके बेटे से मिले।
Dr Radhabinod Pal का जन्म 27 जनवरी 1886 को और निधन 10 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ, लेकिन उनका नाम जापान के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में सदैव के लिए अंकित है। टोक्यो के यासुकुनी में उनके नाम पर एक संग्रहालय और मठ है। जापान विश्वविद्यालय में उनके नाम पर शोध केंद्र भी है। उनके फैसले की वजह से जापान के युद्ध के आरोपी बच गए और इसीलिए चीनी Radhabinod से नफरत करने लगे।
वह कानून संबंधित कई किताबों के लेखक हैं और भारत में उन्हें शायद कोई नहीं जानता, शायद उनके पड़ोसी भी नहीं, मगर जापान में उनका नाम सदा आदर से ही लिया जाता है। तो ये थी भारत के एक अनजाने अनपहचाने एक भूले बिसरे हीरो की कहानी। कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।